सो हेलो सर, कैसे हो आप सब लोग? सो जैसा कि आपको पता है टीवीएस की तरफ से जो है काफ़ी सारे टीजर्स लॉन्च किए हैं उनकी 125cc bike के, एंड जिसमें कि हमें बाइक भी काफ़ी हद तक दिख चुकी है, काफ़ी सारे फीचर्स हमें पता चल गए हैं। सो इस आज की वीडियो में जो इसी बाइक के बारे में बात करेंगे फुल डिटेल में। कल जो है मैंने जल्दी में एक शॉर्ट क्विक अपडेट आपको दिया था, लेकिन आज जो हम डिटेल में बात करेंगे इस बाइक के बारे में कि जो टीवीएस की तरफ से 125cc new bike आ रही है, इसमें आपको क्या मिलेगा और क्या नहीं मिलेगा, कब लॉन्च होगी उसके बारे में आपको पता है 16 तारीख को, जो कि शायद कल या परसों ही, एंड क्या प्राइस होगी उसके बारे में भी हम बात करेंगे। गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस आपको बता दूं ये जो है एक 125cc bike आ रही है टीवीएस की तरफ से, जो कि देखने में काफ़ी स्पोर्टी है। स्पोर्टी ही नहीं, उसके अलावा जो फीचर्स है वो भी इसमें काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। गाइस आपको बता दूं ये जो है एक 125cc bike है जो कि कंपटीशन देने वाली है एस पी 125 को, ग्लैमर एंड जो है आपकी Pulsar 125 and Pulsar N S 125। Main जो इसका कंपटीशन होगा गाइस वो होगा Pulsar N S 125 and S P 125। So इस आपको बता दूं इसकी जो ड्रैग रेस है एन एस 125 के साथ में या फिर पल्सर 125 के साथ में या फिर जो है अदर अपनी एस पी 125 वगैरह, उन सभी के साथ में हम करने वाले हैं। सो चैनल को जो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और साइड में जो बेल का आइकन उसको ऑन कर लेना ताकि जब भी हम वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आपको बता दूँ इस यहाँ पे फ्रंट से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि फ्रंट में आपको क्या मिलेगा एंड क्या नहीं मिलेगा। सबसे पहले जो है इस आप यहाँ पे इसका फ्रंट चेक कर सकते हो। हेडलाइट जो है आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी, फुली एलईडी है। यहाँ पे जो आपको दो डीआरएल मिल जाती है, उसके अलावा जो है यहाँ पे तीन आपको हेडलैम्प्स मिलेंगे, जिनमें कि दो आपको लो बीम के मिलते हैं एंड सबसे नीचे जो है वो आपको हाई बीम में देखने को मिल जाएगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे आपको एक्स ब्लेड में मिलता है, because उसमें भी जो तीन एलईडी आपको मिलती है, तो वैसे ही जो है इस यहाँ पे हमें देखने को मिलने वाला है। उसके अलावा जो है इस नीचे की साइड में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशंस मिल जाएंगे, जैसे आपको विक्टर वगैरह मिलते हैं बिल्कुल वैसे ही। बाकी इस आपको बता दूं इसमें जो आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलेगा, उसके अलावा जो आपको फ्रंट में 80 टू 90 सेक्शन का टायर भी देखने को मिल सकता है। एंड यहाँ पे जो है फ्रंट मडगार्ड आपको प्लास्टिक में देखने को मिलेगा। उसके अलावा क्या मिलेगा इस साइड में उसके बारे में बात कर लेते हैं। इस साइड से जो है इस बिल्कुल कम्यूटर बाइक लगी है आपको, आपको जो है साइड से वही याद दिलाएगी अपनी विक्टर वगैरह की। बट जैसे ही आप सीट की तरफ देखते हो तो आपको स्प्लिट सीट मिलती है जो कि देखने में काफ़ी शानदार लग रही है। गाइस आपको बता दूं इसका जो टैंक है वो जो आपको फाइबर की क्वालिटी में मिलेगा, मीन्स फाइबर में मिलेगा एंड मेटल का I think आपको यूज ना देखने को मिले। बाकी देखते हैं लॉन्च पे क्या होगा। लेकिन गाइस आपको बता दूं इसके इंजन के बारे में, तो इंजन जो है यहाँ पे आपको 125cc का मिलेगा जो कि फुली कन्फर्म हो चुका है और लगभग 10 टू 11 bhp की आपको पावर मिलेगी और लगभग 9 टू 10 न्यूटन मीटर्स का ही टॉर्क मिलेगा। 5 स्पीड का आपको गियर बॉक्स मिलेगा जो कि आपको एक काफ़ी अच्छी स्मूथनेस देगा एंड जो है जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको अच्छी खासी मिल जाएगी इस बाइक से। उसके अलावा इस आपको बता दूं यहाँ पे जो है किक भी मिलेगी आपको और सेल्फ भी मिलेगी, दोनों बटन जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, मीन्स दोनों ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा रियर में चलो तो रियर में आपको कोई डिस्क ब्रेक का ऑप्शन नहीं मिलता।
एंड उसके अलावा जो एग्जॉस्ट साउंड है वो आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी, बट अभी जो है वो भी रिवील नहीं की, लेकिन एग्जॉस्ट देख के जो है लगता है कि हाँ साउंड अच्छी खासी मिल जाएगी। बाकी आपको बता दूँ इस पीछे की साइड में जो टेल लाइट है वो एलईडी में आपको मिलती है, इंडिकेटर जो है हेलोजन में आपको मिलेंगे। जो टेल लाइट है वो बिल्कुल वैसी ही है जैसी आपकी आरवी फोर हंड्रेड या थ्री हंड्रेड में जैसे आपको मिलती है पीछे की साइड, वही सी शेप में, तो वैसे ही कुछ जो है यहाँ पे आपको टेल लाइट्स देखने को मिलेगी। उसके अलावा जो है इस यहाँ पे आपको बता दूँ इसके मीटर कंसोल के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको देता है। एंड ये जो कंसोल है ये आपको हाई एंड बाइक्स में देखने को मिलता है कलरफुल डिस्प्ले के साथ में। सो इस पहली बार मैं तो देख रहा हूँ कि 125 सीसी में कंपनी इतना कंपटीशन क्रिएट कर रही है। क्यों? बिकॉज इन्हीं की प्राइस इतनी होगी जिस प्राइस में हमें one fifty to two hundred C C bikes पहले मिलती थी, उस प्राइस में जो है इस आज के टाइम में हमें एक सौ पच्चीस सीसी बाइक मिल रही है। तो बजट की वजह से जो है इस हर कोई 125 सीसी ले लेता है या फिर 110 सीसी, जिस वजह से जो है कंपनीज यहाँ पे कंपटीशन क्रिएट कर रही है। बाकी जो है इसमें इन्फॉर्मेशन क्या मिलती है उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले कंसोल आप चेक करो, यहाँ पे जो है इस देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। उसके अलावा यहाँ पे आपको ऊपर की साइड में आरपीएम मीटर मिल जाता है, यहाँ पे आपको गियर इंडिकेटर भी देखने को मिलेगा। उसके अलावा क्या माइलेज दे रही है बाइक वो भी शो करेगा। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फीचर भी आपको देखने को मिलने वाला है इसमें। एंड जो स्पीडोमीटर है वो भी यहाँ पे शो करेगा। सब कुछ जो है डिजिटली आपको शो करने वाला है। जो भी डाटा होगा आपके मोबाइल के ऐप में आपको शो करेगा। तो ये काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसके कंसोल मीन्स जो है क्लस्टर में देखने को मिलेगी। तो इस यहाँ पे जो है बाइक देखने में काफ़ी फ्यूचरिस्टिक लग रही है। जो फीचर्स है वो भी काफ़ी कमाल के हैं। मेरे को नहीं लगता कि इस बाइक में कोई कमी होगी इस टीवीएस की बाइक में। सो इस लॉन्च हो रही है 16 सितंबर को। जो प्राइस है उसके बारे में आपको बताऊं तो प्राइस जो है इस कंपनी इसका लगभग 120 लैक्स मीन्स जो है 1.20 लैक्स, सो 1.20 लैक्स तक रखने वाली है। और वही है अपनी एस पी 125 से महंगी होगी बिकॉज यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी आपको ये लगेगी। फ्रंट से जो है कोई बोल नहीं सकता कि 125 सीसी बाइक है। और ओवरऑल जो है बाइक में कोई भी कमी मेरे को तो लगी नहीं अभी तक। बाकी देखते हैं क्या कुछ प्राइस लॉन्च, यदि 1.20 लैक्स तक लॉन्च करते हो तो आई थिंक ये एक जो है बेस्ट जो है वैल्यू फॉर मनी बाइक हो सकती है। 1.20 में बोल रहा हूँ इस ऑन रोड, यहाँ पे जो एक शोरूम में नहीं बोल रहा, ऑन रोड की बात कर रहा हूँ मैं। एक शोरूम जो है लगभग ये वन लाख के करीब आती है, तो आई थिंक काफ़ी सही होगी। बाकी देखते हैं गाइस क्या कुछ इसकी प्राइस होती है। बाकी फ़िलहाल तक का जो अपडेट था गाइस वो यही था। और जो अपनी एस पी वन ट्वेंटी फाइव है गाइस वो लगभग जाती है वन टेन वन फिफ्टीन के करीब, तो ये भी जो है वन ट्वेंटी तक जाती है, तो आई थिंक एक बेस्ट डील होगी। बाकी गाइस आप बताओ आपको इस पर कोई और वीडियो चाहिए तो मैं जो है नीचे आप जो है बता देना, वीडियो जो ज़रूर लेके आएंगे। बाकी यही था गाइस आज की वीडियो में, मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all guys.